जितने आस्था चेनल पर कता सुन रहे हो, जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो, और साउधानी से सुन ना अमावस्या के दिन प्रदोश काल में प्रदोश के समय पर प्रदोश काल में शाम के समय पर जाकर किसी भी नदी तलाब पाओडी हुआ कहीं ना कहीं जो आपके पास में हो वहाँ पर एक घी का दिया पती का मूं तक छिन की ओर करकर अवस्य जला करा जाना सारे पित्र दोश स प्रदोष्काल में अगर नदी तला पाउडी कुवार नहीं है तो पीपल का व्रक्ष हो या बेलपत्री का व्रक्ष हो या बट का व्रक्ष हो उसके नीचे लगा दो प्रदोषकाल में पर अमावस्या दिन लगाएं जरूर अमावस्या के दिन पित्र शाम के समय प्रदोशकाल में संकर भगवान का नाम जाप करकर नदी तला बावडी पर पानी पीने जाते हैं वहां से जल का अच्मन करकर पित्र अपने लोग को चले जाते हैं प्रदोशकाल के समय पर इसलिए प्रदोशकाल म पित्रों का आश्रवाद रहता है आप देंगे कुछ करा ना करा फिर अमावस्या के दिन दिया तक्षिन की और बाती का मुखर कर लेकर जो बच्चा चिर्चिर करता हो या बढ़ाई में मन नहीं लगता हो या दिमाग थोड़ा सा कमजोर हो डक्टर के इसका विवेक काम नहीं कर रही है उस बच्चे को तो या तीन अमावस्या गाई जब बच्चडे को दूद पिलाए बच्चडे के मुhnपर जो खेन आता है वो खेन उस बच्चे को पिला दिया जाये तो बच्चा विद्वान हो उसका विवेक काम करना प्रवल हो जाता है जिसके शरीर पर सफेद दाग पढ़ गए हो चर्म रोग हो गया हो चमडी सफेद पढ़ गई हो गाय जब अपने बच्छडे को दूद पिला है उस बच्छडे का मुख में जो फेन आए उसको निकाल लीजिए शरीर में जहां-जह पर सफेद दाग पढ़ गए हो चमडी सफेद हो गई हो उस जगह पर लगा लीजिए कम से कमादा घंटा बेट जाए और बेटने के बाद में उसके बाद में फिर इसनान कर लीजिए उस फेन का प्रियोग करकर देखिए चमडी अपने असली रंग में आना प्रारम हो जात बाड़ि है पति-पतनी में साँ 25 प्रेम को बढा या जा ने के लिए शंकर भगवान का कनेर के पुषप कि माला का कानेर का बुअ पीला पर तीवी पर दर्शन कर रहे होंगे कनेर के पुषप कि माला जो उसका जलाधारी लगी है जिस जलाधारी में से बं बून स्वानि गिरता है ये संकर भगवान की पाँच बेटियों का इस्थान है कौन-कौन सी बेटी नाम लेओ जया विशहरा शामली बारी तव तली और पाँच का नंबर की देव ये शिवजी की पाँच लड़की है जो पानी बूंद-बूंद नीचे गिरा रही है संकर भगवान की ये जो जलाधारी है बेटियों के स्थान से जलाधारी तक जो कनेर के माला बना कर इसपर्श करकर लगा देता है प्रदोशकाल के समय पर उस पती-पत्मी में कितना भी जगड़ा हो रहा हो आपस में प्रेम बनना प्रारम हो जाता है आदालत का किस धीरे-धीरे समाम अगया कनेर का कुष्प भाई भाई में विवद रहा हो जमीन के लिए विवाद रहा हो इसी अन्य विवाद में पड़े हुए हो या तुमारे दुस्मन बढ़ रहे हो तो भी कनेर का कुष्प शिव को समर्पित के आजा। जो हनमान जी माहराज को तीन तरह की माला समर्पित होती है एक आपड के पत्ते की दूसरी बेलपक्तर के पत्ते कें तीसरी पीपल के पत्ते ये zero program जब संक्रल्टार्पाराज को समर्पित होती है जिस समय पर अगर ब्यक्ती के जीवनमें भहुट भारी रोग हो गया है- और हनमान चालीसा का हर पत्ते पर इस्मन करिए मारत। आप हनमान चालीसा पढ़ते जाओ, माला में काट लगाते जाइए। और वो माला जो व्यक्ति कैंसर से पीडित है, हाथ का इस पर चपराईए और संकर पुछड़ाईए। अपने आफ दवाई लगना प्रारम होगी, कैंसर जिसा रोग भी धीरे-धीरे समाप्ती पर आएगा। कोई बच्चा एक्जाम में बेट रहा है, सीय की पढ़ाई कर रहा है, कोई बहुत बड़े एक्जाम में बिठा, पास होई नहीं रहा, बहुत हार गया। बेलपत्री की माला चड़ाओ, आप बेलपत्र की माला चड़ाओ, 108 बेलपत्र, आप श्री, शिवाय, नमस्तु भ्यम, मंत्र का जाप करकर, डाट लगाकर, अगवान श्री हनमान जी महराज के सामने पहुच कर, माला को सीधी रखकर, जो व्यक्ती एक्जाम में बेट रहा तीन बार इस्मरन करकर, माला श्री हनमान जी को पहना पीजिए, ऐसा कोई एक्जाम नहीं, जिसमें से आप निकलना आप, पर करना आपको पड़ेगा, बगवान, और प्रयास जहा तक हो सके, प्रदोस्काल में अगर चड़ाएंगे, तो जादा फलगा ही रहे, प्रदोस् छोतता है, जिस पत्य प्रसीता रह नहीं लिखा जाई, एक सोआज पते में से एक। कत्ता बस उस पत्य को हाटेली में रखकर, उल्टा हाथ आपको रखना है, और अपनी कामना करकर, उस पत्य को बांग देना है, ये जरूरी में कि पत्चिस के उभाद बांदो, प्चास के बंदो कि अपने ही पड़े उस थाली पत्य को कहीं पर भी बंदी और उस माला को अपनी कामना करकर श्री हर्मान जी महराज को समर्भ बिच कर दी जें मारद इसके लिए कोई तीधी कोई दिन और कोई बार निश्चित नहीं बस ये माला जब हर्मान जी को चड़ जाल तब एक घीका और एक तेल का दिया हरमान जी के सम्मुक में लंबी बाती का लगा देना है अगर आपको रातरी में नींद नहीं आ रही है ऐसा लगता है कि रातरी को एक घंटा देड़ घंटा सोने के बाद कुछ गलत गलत विचार आने लगते हैं सुबह तीन वज़े तक चार वज़े तक नहीं आती चार वज़े के बाद फिर नींद आती है तो एक प्रिक्टिकल जरूर करकर देखना प्रिक्टिकल करने में क्या जाता है प्रयास करने में क्या कुछ जटा है क्या प्रेक्टिकल कर कर देखना कि कही सिवर वाला मारा जोट तो नहीं बॉल रही है तब प्रेक्टिकल करने में कुछ नी जा एक लोटा पानी लो उसमें थोड़ा सा पच्छा दूड डाल लीजИए पेल पतरी का पेड या पीपल का पेड या पट का पेड इन पेड के नीचे लिजा कर उस दूद को दो पहर में सुबहां दस bajजे से लेकर बारा वजे के बीच में लिजा कर चड़ा देजिए रात्तरी को फिर ना आपको प्यास लगेगी न भूख लगेगी नीन देखवार लगी तो सुबह ही खुलेगे ईill ago करने में कहा जाता है चरी शिवाय नमस्तु रखम कर सिरी शिवाय नमस्तु रखम मेगाच्ड जरूर करना कई सीऊर वला महरा जूट तो तो दो चीजों का इसमर्ण होना चाहिए एक अपने घर से निकलते समय दरवाजे के बाहर दो स्वस्तिक बना कर अवश्य हैं दो स्वस्तिक बना कर अवश्य हैं कावडियों का नियम होना चाहिए घर से जब निकलें दो स्वस्तिक दरवाजे पर बना कर आना चाहिए जिस समय आप कावड का जल चड़ा कर वापिस घर की और जाएं तो वो दो स्वस्तिक जो तुमने बनाए हैं उस उस घर से लच्षमी कभी समाप्त नहीं होती, उसमें भरी ले होती है, कावडियों का इस्मर्ण में आना चाहिए, जब ज़ल भरने जाओ, तुमारे दरवाजे पर स्वस्तिक बना होना चाहिए, तुमारे दरवाजे पर दो स्वस्तिक का इस्मर्ण होना चाहिए, मेरा शिव, मेरे गोरा, मेरा गणेश, मेरी रिद्धी, मेरे सिद्धी, मेरे देव, नारायन, लच्मी, राम, सीता, मेरे कृष्ण, मेरे राधा, सब वहिन पर विराजमान हो जाए, सर्वस्व वहिन, कावडियों को इस बात का भी समर्ड रखना चाहिए कि अपनी कावड यात्रा जैसे सीहोर में तो दस ग्यारा किलोमीटर की है सीहोर सीवन नदी से जल भरा और ग्यारा किलोमीटर दूर बाबा कुबिर भंडारी को चड़ाया आप सुल्तान गंज से भर रहे हो हरिद्वार से भर रहे हो आप प्रयाग राज से भर रहे हो जहां से भी आप जल भर रहे हो या अपने नजदीक से भर रहे हो जित्ती दूर तक कावड लेकर जा रहे हो उतनी दूर तक तुमारे मुख से व्यर्थ की बातना निकलते हुए भगवान का नाम निकलना चाहिए बोल बम का नारा है बोल बम बोल बम